अलो दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस लैप्टॉप का जो कीबोड है ये खड़ाब है सो हम इसको चेंज करेंगे सबसे पहले लैप्टॉप को प्रपली स्विच आफ कर लेना है फिर इसके बेस के जो स्कूरू से इनको हम खोल लेंगे टॉटल एट स्कूरूस दिये हुएं इसके बेस पे एक अच्छे मैगनेट वाला स्कूरू ड्राइवर ले लीजिए इसमें जो स्कूरूस है वो बाहर नहीं निकलेंगे वो सब लॉक होते है जस्ट लूज होंगे खुलेंगे नहीं इस मौडल में जो मद्रबूर है वो touchpad पर fix होता है तो जो बेस है यह बाहर की तरफ निकलेगा अब यह अपने ओपनर को बेस हो टेट पैड के बीच में जो gap होता है वहांपे ओपनर को डाल के बेस के जो प्लास्टिक के लॉक से इसको unlock कर लेंगे जस्ट ऊपर बेस कवर होता है और यह राम से निकल जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं यह इसकी बैटरी लगी हुई है अगर आपने बैटरी परचेस करनी है तो यह जो पार्ट नमबर देख रहा है यह आप आउनलाइन डाल के इसकी बैटरी परचेस कर सकते है और यह दो राम की स्लोट लगी हुई है प्रोसेसर, हीट सिंक, सीप्यू फैन और वाइफ़ाइ कार्ड, M.2 SSD है, स्पीकर है और सीमो सेल लगा हुए अब हम बैटरी की जो केबल है, उसे स्लाइड करके डिस्कनेक्ट कर देंगे फिर दो स्कूरूस आप देख सकते, जो मदरबोर्ड पर दिये हैं, यह दोनों स्कूरूस को खोल देंगे यह keyboard के screw से वहाँ पे motherboard पे mention भी किया होता है कि KB लिखा होता है यहाँ पे हमेशा आपने magnet वाला screwdriver ही यूज़ करना है अभी हमने opener की मदद से keyboard को खोलना है opener उपर की तरफ डालके फिर keyboard को दीरे से उठा लेना है यह देखिए निकल गया है अभी जो इसकी wire है इसको unlock करके निकाल लेंगे ऐसे यह देखिए ऐसे keyboard निकल जाता है इसमें जस्ट आपको दिखायागी keyboard को कैसे change करते हैं अभी हम इसकी wire को ऐसी लगाएंगे जस्ट अंदर attach करना है properly lock में और उपर से lock कर देना है फिर नीचे से इसको फसाके फिर उपर से press कर देना है ताकि lock हो जाए अभी हमने जो keyboard के दो screw खोले उन दोनों screws को वैसे ही tight कर लेंगे अभी हम जो battery की cable इसे slide करके disconnect कर लेंगे अभी जो base का cover है इसको हम उपर रख लेंगे base के cover को जस्ट उपर रख के press करना है सभी side से ताकि जो plastic के lock से वो properly attach हो जाए एक दूसरे के साथ फिर base के सभी screws को हम tight कर लेंगे शुक्रिया वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए हमारे channel को और वीडियो के लिए bell icon को press कीजिए नई notifications के लिए like और share जरूर कीजिए अगर आपको इससे कोई भी मदद मिली हो अभी हम laptop को एक बार power on करके check कर लेंगे यह आप देख सकते हैं इसका display आगया है शुक्रिया